नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है। पुलिस होमगार्ड कर्मी ने हेलमेट से किया वार, दो दिन बाद व्यक्ति की मौत, हत्या का आरोप। रिकांगपिओ में 8 अगस्त की देर शाम मारपीट के मामले में एक व्यक्ति की मौत हो गई। रिकांगपिओ थाना में केस दर्ज होने के बाद पुलिस ने छानबीन शुरू कर दी है। पुलिस की जानकारी के अनुसार जल शक्ति विभाग कालपा में कार्यरत नेपाल के संगवीर ने थाने में दर्ज करवाई एफआईआर में बयान दिया है कि कालपा पुलिस चौकी में तैनात पुलिस और होमगार्ड के जवान ने 8 अगस्त को तेलंगी निवासी किशोर कुमार पर हेलमेट से कई बार कर हमला किया, जिससे चोट लगने पर मौत होने की शंका जताई जा रही है। व्यक्ति की मौत मारपीट के दो दिन बाद 10 अगस्त को घर में हुई। वहीं परिजनों ने पुलिस और होमगार्ड कर्मी की मारपीट से हत्या होने का आरोप लगाया है। संगवीर ने बताया कि 8 अगस्त को शाम सात बजे मृतक किशोर कुमार के साथ वह अपने क्वार्टर के आंगन में बैठा था और थोड़ी शराब पी ली थी। इस दौरान दो पुलिस वाले और एक होमगार्ड वहां आए और किशोर कुमार को धक्का देकर नीचे गिरा दिया। इस दौरान उन्होंने हेलमेट से उसके सिर पर वार किया था। उसके बाद घायल किशोर को रिकांगपिओ अस्पताल ले गए। अस्पताल में उपचार करने के बाद किशोर अपने घर पहुंचा और दो दिन बाद उसकी मौत हो गई। तो दोस्तों, ये ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।